आज एक ऐसे खिलाड़ी की बात करेंगे जिसने बहुत कम समय में क्रिकेट जगत में अपना नाम बना लिया। नाम yashasvi jaiswal। काम 21 साल की उम्र में दिग्गजों को पछाड़कर ऑरेंज कैप अपने नाम करना। yashasvi jaiswal ने 200 की स्ट्राइक रेट से महज बासठ गेंदों में 124 रन बनाए, जिसमें उन्होंने 16 चौके और 8 छक्कों की ताबड़तोड़ पारी खेली, जो अब तक आईपीएल में सबसे शानदार पारियों में से एक है। नमस्कार, आप देख रहे हैं हिंदी खबर का डिजिटल प्लेटफॉर्म और मेरा नाम है योगिता माहेश्वरी। yashasvi jaiswal का नाम इन दिनों क्रिकेट जगत में तेजी से घूम रहा है, बिल्कुल फिल्मी कहानी जैसा है। यशस्वी आज जिस जगह खड़े हैं वहां तक का सफर आसान नहीं था। क्रिकेट के लिए महज 10 साल की उम्र में उन्होंने घर छोड़ दिया था। yashasvi jaiswal मूल रूप से उत्तर प्रदेश के भदोही के रहने वाले हैं। उनका परिवार काफ़ी गरीब था। उनके पिता छोटी सी दुकान चलाते हैं। ऐसे में अपने सपनों को पूरा करने के लिए वो सपनों की नगरी मुंबई चले गए और दिन रात मेहनत करके धीरे-धीरे क्रिकेट में अपनी जगह बनानी शुरू की। तभी स्थानीय क्रिकेट में यशस्वी के बल्ले की धमक सुनाई पड़ी और उनकी गाड़ी चल पड़ी। आईपीएल 2023 के मुंबई राजस्थान मैच में जो कुछ हुआ वो किसी चमत्कार से कम नहीं था। yashasvi jaiswal सिर्फ एक खिलाड़ी नहीं बल्कि एक प्रेरणा है उन सभी युवाओं के लिए जो अपनी परिस्थितियों से लड़कर कुछ हासिल करने का जज्बा रखते हैं। एक वक्त में yashasvi jaiswal मुंबई के एक चौल में रहते थे। उन्होंने अपने पिता के साथ पानी पूरी भी बेची। अब अपनी मेहनत के दम पर उन्होंने अपना खुद का मुकाम बनाया और वानखेड़े में शतक जड़कर इतिहास रच दिया। आईपीएल 2023 में मुंबई के खिलाफ शतक जड़ने के बाद मैच सेरेमनी में यशस्वी ने कहा, मैं यहां तक पहुंचकर काफ़ी इमोशनल महसूस कर रहा हूं। मैं आज़ाद मैदान में एक टीन के मकान में रहता था। यहां से लाइट आती थी तो सोचता था कि कभी अंदर जाने का मौका मिलेगा। अंदर से आने वाला शोर मुझे काफ़ी आकर्षित करता था। अब मैं आगे के बारे में सोच रहा हूँ, खुद को मानसिक तौर पर मजबूत रखने का प्रयास कर रहा हूँ। युवा खिलाड़ी ने कहा, मैच के बाद रूटीन में भी मैं खुद को डिसिप्लिन में रखने की कोशिश करता हूँ। फिलहाल मेरा फोकस मेरे गेम पर है और मैं आगे भी उसी पर काम करना चाहता हूँ। जब मैंने शतक लगाया तो मुझे नहीं पता था कि गेंद बाउंड्री पार हो चुकी है। जब ऐसा हुआ तो मैंने भगवान का शुक्रिया किया। मैंने हमेशा से ही ऐसा करने का सपना देखा था। केवल प्रक्रियाओं पर फोकस करना चाहता था और मेहनत भी, रिजल्ट खुद ब खुद मिल गया। आईपीएल हमेशा से युवा खिलाड़ियों के लिए वरदान साबित हुआ है। खासकर 2023 में खेला जा रहा आईपीएल में रिंकू सिंह, तिलक वर्मा, मोहम्मद सिराज को ही देख लो, अपनी मेहनत से क्रिकेट जगत में सितारे बनकर चमके हैं। ऐसी खबरों के लिए जुड़े रहे हमारे साथ।